हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम डिस्कस करने जा रहे हैं class 10th physics के chapter light reflection and refraction के दो और न्यू टॉपिक्स, और वो दो न्यू टॉपिक्स हैं sign conventions for spherical mirrors and mirror formula. और देखो बेटा, ऐसा है कि ये दोनों टॉपिक्स ना बड़े इंपॉर्टेंट हैं। मतलब वैसे तो चैप्टर के सारे टॉपिक्स इंपॉर्टेंट होते हैं, पर ये दोनों टॉपिक्स कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। क्यों? क्योंकि इन दोनों ही टॉपिक्स के ऊपर बनते हैं कुछ बेहतरीन लेवल के क्वेश्चंस। और क्वेश्चंस भी कौन से? न्यूमेरिकल्स। यस, वही न्यूमेरिकल्स जिनका भूत आपको सभी बच्चों को डराता है। देखो बेटा, ऐसा है कि न्यूमेरिकल्स का फंडा ना बहुत ही मतलब आसान सा होता है कि अगर तो आपसे न्यूमेरिकल वाला क्वेश्चन पूरा बन गया है, मतलब अगर आपने प्रॉपर कैलकुलेशन करके करेक्ट आंसर निकाल लिया है, तो फिर उस न्यूमेरिकल वाले क्वेश्चन में आपको फुल मार्क्स मिल करके ही रहेंगे, कोई भी आपका आधा नंबर भी नहीं काट सकता है। तो अगर आप सब बच्चे भी Spherical Mirrors के न्यूमेरिकल्स को अच्छी तरीके से सॉल्व करना चाहते हो, मतलब कि अगर तुम चाहते हो कि भैया हमसे भी जो है ना एग्जाम में, चाहे वो प्री बोर्ड हो, चाहे वो मिड टर्म हो या फिर वो बोर्ड एग्जाम हो, अगर तुम भी ये चाहते हो कि भाई तुमसे Spherical Mirrors का हर एक न्यूमेरिकल बन जाए, तो फिर बेटा आज के इस सेशन में इन दोनों ही टॉपिक्स में तुमको मैं जो जो भी पढ़ाऊंगी ना, तुम उस, तुम्हें उसको एकदम सीरियसली पढ़ना होगा, मन लगा करके पढ़ना होगा, फुल कंसंट्रेशन के साथ तुम्हें ये लेक्चर देखना होगा, तभी तुम्हारे बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे और तभी तुमसे न्यूमेरिकल्स बनेंगे। न्यूमेरिकल्स का बेटा भूत तुम्हारे सर से तभी उतर पाएगा। भागना नहीं है न्यूमेरिकल्स से, सामना करना है। इतनी प्रैक्टिस करो, इतनी प्रैक्टिस करो कि न्यूमेरिकल्स का भूत भी बोले कि यार ये इंसान तो अब डरता ही नहीं है, अब इसको और हम क्या डरा दें। मतलब समझ में आया? तो बेटा बस यही है हमारे आज के इस सेशन का टारगेट। होपफुली आप सभी को समझ में आया होगा। तो अब एक काम करते हैं, इसी टारगेट को अचीव करने के लिए आइए हम करते हैं हम आज के इस सेशन की शुरुआत। So this is Vibhuti Khare, welcome to definitesuccesspathshala, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर आपको प्रोवाइड करवाई जाती है एकदम क्वालिटी एजुकेशन, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर एक चीज़ डेफिनेट है और वो है आप सभी की सक्सेस। तो इसी अच्छी बात से हम शुरू करते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहां पर हमें अपने चैप्टर के इन दोनों ही बेहतरीन टॉपिक्स को एक साथ आज कवर करना होगा। ओके, चलो आ जाओ। कहानी बेटा आज के इस सेशन की हम शुरू करते हैं। चलो एक काम करते हैं ना, शुरुआत अपन करते हैं Mirror Formula के साथ। भाई आफ्टर ऑल उस फॉर्मूले के ऊपर तुम्हें न्यूमेरिकल्स सॉल्व करना है, तो तुम्हें पता तो होना चाहिए ना कि वो फॉर्मूला क्या होता है, कैसा दिखता है। तो आ जाओ, शुरुआत अपन करते हैं बेटा Mirror Formula के साथ।
क्या होता है Mirror Formula? ध्यान से समझना। One upon V plus one upon U is equals to one upon F. I repeat, one upon V plus one upon U is equals to one upon F. ये है बेटा Mirror Formula। और जितने जल्दी हो सके सभी बच्चे इस फॉर्मूले को याद कर लेंगे। कोई भी ऐसा बच्चा ना हो जो ये बोले कि मैम हमको तो याद नहीं हो पाया, रहने देते हैं, क्या क्या याद करें, एग्जाम में सवाल आएगा तो सवाल में दिया रहेगा ना Mirror Formula। नहीं, सवाल में आपको कोई भी फॉर्मूला नहीं दिया रहेगा बेटा, तुम्हें याद करना पड़ेगा। फिर अपनी याददाश्त के हिसाब से जो है ना सवाल को पढ़ करके देखना कि कौन सा फॉर्मूला लगना चाहिए, उस फॉर्मूले को अप्लाई करना, वैल्यूज पुट करना और इसके बाद में कैलकुलेशन करके आंसर निकालना। गिवन नहीं होगा क्वेश्चन में कि ये फॉर्मूला लगाओ और जो है ना सॉल्व करो, नहीं, तुम्हें खुद से पता करना पड़ेगा। तो जितने जल्दी हो सके सभी बच्चे इस फॉर्मूले को याद कर लेंगे। बहुत मुश्किल तो नहीं है, छोटा सा ही फॉर्मूला है, one upon V plus one upon U is equal to one upon F. ठीक है, यहां पर v का मतलब क्या है बेटा? V का मतलब क्या है? V stands for image distance. ठीक है, इमेज डिस्टेंस। U का मतलब क्या है? U का मतलब है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। मैं एक बार पहले सब कुछ लिख देती हूँ फिर समझा दूंगी, ठीक है। U का मतलब है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और v का मतलब क्या है? Image distance. स्मॉल f को तो आप सभी बच्चे जानते ही होंगे। स्मॉल f क्या है बेटा यहाँ पर? फोकल लेंथ, है ना, फोकल लेंथ। कोई ऐसा बच्चा जो बोले कि मैम ये स्मॉल f क्या होता है, हमने तो ज़िंदगी में पहली बार देखा है। नहीं बेटा, ज़िंदगी में पहली बार तो तुमने नहीं देखा होगा, क्योंकि ऑलरेडी अपन इस चैप्टर में कई बार, मतलब प्रीवियस सेशंस में अपन डिस्कस कर चुके हैं ये स्मॉल एफ का मतलब क्या है। स्मॉल एफ का मतलब है फोकल लेंथ। फोकल लेंथ क्या होती है? मिरर के पोल और उसके फोकस के बीच में जो डिस्टेंस होता है, रिपीट, मिरर के पोल और उसके फोकस के बीच में जो डिस्टेंस होता है उसको अपन क्या बोलते हैं? फोकल लेंथ बोलते हैं, जिसको कि हम डिनोट करते हैं स्मॉल एफ से। क्लियर हुआ? चलो अब हम आते हैं ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और इमेज डिस्टेंस के ऊपर। स्मॉल एफ के बारे में सबको पता है। अब ये यू और वी का मतलब क्या है वो मैं आपको बता देती हूँ। देखो बेटा, ऐसा है कि आपके पास कोई भी Spherical Mirror क्यों ना हो, मतलब कि तुम्हारे पास चाहे कॉन्केव हो चाहे कॉन्वेक्स हो, तो हम उस Spherical Mirror के सामने कहीं ना कहीं तो ऑब्जेक्ट रखते ही होंगे ना।
मेरी बात को समझने की बेटा कोशिश करना। ये तो, ये तुमको मैंने डिस्क्लेमर पहले ही दे दिया है कि आज के इस सेशन में मैं जो भी कुछ तुम्हें पढ़ाऊंगी तुम्हें बस उसको ध्यान से सुनना होगा। फुल कंसंट्रेशन के साथ सेशन में आकर के बैठो, तभी तुम्हें बातें समझ में आएंगी, ठीक है। मैं तुमसे ये बोल रही हूँ कि तुम्हारे पास चाहे कोई सा भी Spherical Mirror क्यों ना हो, तुम उस Spherical Mirror के सामने कहीं ना कहीं तो ऑब्जेक्ट रखते होंगे ना, ताकि उस ऑब्जेक्ट की वो Spherical Mirror इमेज बनवा पाए, है कि नहीं। तो इन शॉर्ट Spherical Mirror के सामने हम कहीं ना कहीं ऑब्जेक्ट को रखते हैं। तो बेटा वो जो डिस्टेंस है ना दोनों के बीच का, मतलब ऑब्जेक्ट और Spherical Mirror के बीच का जो डिस्टेंस होता है उसी को अपन ऑब्जेक्ट डिस्टेंस बोल देते हैं। मैं ये नहीं बोल रही हूँ बेटा कि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस बहुत बड़ा होना चाहिए, बहुत छोटा होना चाहिए, बीच का होना चाहिए, नहीं। मैं तुम, मैं तुमको सिर्फ ये बता रही हूँ कि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस होता क्या है, कि तुम Spherical Mirror के सामने कहीं ना कहीं तो ऑब्जेक्ट को रखोगे ना, दूर रखोगे, पास रखोगे, बहुत पास रखोगे, बहुत दूर रखोगे, कहीं बीच में रखोगे, डजेंट मैटर। मुद्दा यह है कि तुम कहीं ना कहीं तो रखोगे ना ऑब्जेक्ट को Spherical Mirror के सामने। तो वो जो डिस्टेंस होता है दोनों के बीच का, मतलब कि ऑब्जेक्ट और Spherical Mirror के बीच का जो डिस्टेंस होता है उसी को अपन बोलते हैं बेटा object distance. To be more specific, Spherical Mirror के पोल और ऑब्जेक्ट के बीच में जो डिस्टेंस होता है उसे हम बोलते हैं ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। मैं ना यहाँ पर एक डायग्राम ड्रॉ करके आपको बता देती हूँ तो आपको बेहतर तरीके से समझ में आ पाएगा, ठीक है। मान लो कि मेरे पास क्या है बेटा, ये कॉन्केव मिरर है, ठीक है, ये इसकी प्रिंसिपल एक्सिस हो गई, आ, ये हो गया पोल, ये हो गया फोकस, है ना। तो फोकस और पोल के बीच का, अ, जो डिस्टेंस होता है उसी को अपन फोकल लेंथ बोलते हैं, जिसको कि अपन स्मॉल एफ से डिनोट करते हैं। ये क्लियर हुआ? चलो, और यहाँ पर सपोज कहीं है सेंटर ऑफ कर्वेचर। मैंने इस कॉन्केव मिरर के सामने ऑब्जेक्ट को कहीं यहाँ रखा है। आप बोलोगे कि मैम आपने ऑब्जेक्ट को सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे रखा है। हाँ रखा है तो क्या, मैंने क्या बोला बेटा, अभी मैं आपसे ये नहीं बोल रही हूँ कि ऑब्जेक्ट को आपने कहाँ रखा है, दूर रखा है, पास रखा है, फोकस पर रखा है, सेंटर ऑफ कर्वेचर पर रखा है, इन्फिनिटी पर रखा है। तुम तो ये समझ लो कि भाई Spherical Mirror है तो उसके सामने मैंने कहीं ना कहीं तो ऑब्जेक्ट को रखना ही है ना, तो रख दिया। तो ये मान के चलो ये क्या हो गई है, ऑब्जेक्ट की पोजीशन। भाई जहां पर ऑब्जेक्ट है ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस, वो क्या हो जाएगी, ऑब्जेक्ट की पोजीशन, ठीक है। तो ये ऑब्जेक्ट की पोजीशन आपको दिख रही है और ये आपको मिरर दिख रहा है, मिरर का ये आपको पोल दिख रहा है, ये पोल। तो बेटा ऑब्जेक्ट की पोजीशन, ऑब्जेक्ट की पोजीशन ये और मिरर के पोल के बीच का ये जो डिस्टेंस आपको दिख रहा है इसी को अपन बोलते हैं ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। जहां पर भी ऑब्जेक्ट है उस पोजीशन से लेकर के मिरर के पोल के बीच का जो डिस्टेंस होता है that is only object distance, जिसको कि अपन स्मॉल you से डिनोट करते हैं। आप बोलोगे कि मैम आपका मन था क्या, इसलिए आपने इसको स्मॉल you से डिनोट करा, हमारा मन है इसको स्मॉल ए से डिनोट करने का, कर सकते हैं क्या? नहीं, जो है सो है। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को बेटा यू से ही डिनोट करते हैं, स्मॉल you से ही डिनोट करते हैं। मेरा मन नहीं है ना तुम्हारा मन चलेगा, <laughs> ठीक है, नियम है बेटा, ये नियम है ना, अपन नियम अपन को नियम से चलना पड़ता है, ठीक है। आप बोलोगे कि मैम आपने तो केवल कॉन्केव मिरर का एग्जाम्पल लिया है, कॉन्वेक्स में कुछ अलग होता है क्या? नहीं बेटा, कॉन्वेक्स में कुछ अलग नहीं होता है। कॉन्केव में, कॉन्वेक्स में भी ऐसे होता है जो कि कॉन्केव में होता है। मैं चाहूँ तो तुम्हें उसका भी एग्जाम्पल दे सकती हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है। देखो ये है अपने पास अब कॉन्वेक्स मिरर, ये हो गई इसकी प्रिंसिपल एक्सिस, ये हो गया इसका पोल, फोकस बना दूँ, यहाँ नहीं बनेगा, यहाँ बनेगा, है ना। ये हो गया इसका फोकस और ये हो गया सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है। अब इसके सामने भी बेटा तुम कहीं ना कहीं को तो ऑब्जेक्ट रखोगे ना, तो सपोज तुमने इसके सामने रखा है ऑब्जेक्ट कुछ इस तरीके से, तो ये क्या हो गई, ये हो गई ऑब्जेक्ट की पोजीशन। अरे जहां पर ऑब्जेक्ट है on the principal axis mirror के सामने, वो क्या हो गई, ऑब्जेक्ट की पोजीशन हो गई। तो ऑब्जेक्ट की पोजीशन और मिरर का जो पोल है, ऑब्जेक्ट की पोजीशन और मिरर का जो पोल है, इनके बीच का जो डिस्टेंस होगा बेटा वो क्या कहलाएगा, object distance. Distance between object and spherical mirror का pole, distance between object and spherical mirror का पोल क्या कहलाता है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। खत्म बात। चलो अब अपन बात करते हैं इमेज डिस्टेंस की। अगर तुम्हें ऑब्जेक्ट डिस्टेंस समझ में आया है तो फिर ये तो क्या ही मुश्किल है तुम्हारे तुम्हारे लिए समझना। अब तुम चाहे कॉन्केव मिरर लो चाहे कॉन्वेक्स मिरर लो, यदि तुम Spherical Mirror के सामने ऑब्जेक्ट को रखोगे तो वो जो Spherical Mirror है बेटा उसकी इमेज बनाएगा कि नहीं बनाएगा? भाई मिरर के सामने रखोगे ऑब्जेक्ट को तो वो उसकी इमेज बनाएगा। तो प्रिंसिपल एक्सिस पर बेटा जहां पर भी इमेज बन रही है, जहां पर भी इमेज बन रही है ना, तो उस इमेज और मिरर के बीच का जो डिस्टेंस होगा उसे हम इमेज डिस्टेंस बोल देंगे। जैसे कि मान लो कि ये कॉन्केव मिरर वाले केस में इमेज बन रही है यहाँ, ठीक है, इमेज बन रही है यहाँ। मान लो कि मैं एक केस देख रही हूँ कॉन्केव मिरर का, जहां पर सामने रखे हुए ऑब्जेक्ट की कॉन्केव मिरर इमेज बना रहा है यहाँ, तो ये क्या हो गई बेटा, ये हो गई इमेज की position on the principal axis. तो इमेज की पोजीशन और मिरर के पोल के बीच का जो डिस्टेंस है, इमेज की पोजीशन और मिरर के पोल के बीच का जो डिस्टेंस है, ये इमेज पोजीशन और ये मिरर का पोल, इनके बीच का बेटा जो डिस्टेंस है ना, इसी को अपन क्या बोलेंगे, इमेज डिस्टेंस, जिसको कि अपन डिनोट करते हैं वी के साथ। भाई जहां पर इमेज बनी वहां से लेकर के मिरर के पोल के बीच का जो डिस्टेंस है दैट इज इमेज डिस्टेंस। जैसे कि इस वाले केस में कि मान लो इमेज बन रही है यहाँ, इमेज बन रही है यहाँ, तो इमेज की पोजीशन या इमेज से लेकर के मिरर के पोल पोल के बीच का जो डिस्टेंस है ये ये हो जाएगी इमेज डिस्टेंस। तो ऑब्जेक्ट और मिरर के पोल का डिस्टेंस, क्या बोल दिया मैंने, ऑब्जेक्ट और मिरर के पोल के बीच का जो डिस्टेंस है that is object distance denoted by small u, और इमेज और मिरर के पोल के बीच का जो डिस्टेंस है that is image distance denoted by v। Clear हुआ? तो ये यू वी एफ सब बता दिया मैंने। अब आप बोलोगे कि मैम चलो ठीक है समझ में आ गया, बट ये फॉर्मूला आपने बता तो दिया है, पर इसको डिराइव कैसे करना है मैम वो भी बता दो, क्या पता डेरिवेशन आ जाए। नहीं आएगा, नहीं आएगा कभी भी आपसे Mirror Formula का। और आगे जाकर के आप इस चैप्टर में जब आप, आप Refraction पढ़ लोगे ना, तो आप आगे जाकर के इस चैप्टर में लेंस फार्मूला भी पढ़ोगे, जो बिल्कुल आपको ऐसा ही लगेगा। वो आ, कौन सी मूवी होती है जुड़वा वाली, वो सीता गीता मूवी देखी है? मतलब आपके ज़माने की तो नहीं है, मतलब मेरे ज़माने की भी नहीं है, पर मैंने देखी हुई है <laughs> ठीक है, जिसमें शायद हेमा मालिनी मैडम है, तो वो मतलब उनका आ, क्या बोलते हैं उसको, अरे डुप्लीकेट रोल है उस पिक्चर में उनका, ठीक है। तो सीता भी वही बनती है, गीता भी वही बनती है। तो ये तुमको दिख रहा है Mirror Formula. आगे जाकर के तुम पढ़ोगे लेंस फार्मूला, जो बिल्कुल तुम्हें ऐसा ही नज़र आएगा, बस वहाँ पर डिफरेंस होगा इस साइन में। यहाँ पर तुमको प्लस दिख रहा है, वहाँ पर तुमको माइनस दिखेगा। तो वो सीता गीता का जो है बेटा यहाँ पर फ़र्क रहेगा, ठीक है। तो तुमको मैं बता क्या रही थी, आ, हाँ, आगे जाकर के तो अभी तुम पढ़ रहे हो Mirror Formula, आगे जाकर के तुम पढ़ोगे लेंस फार्मूला, ठीक है। तो तुम्हारे दिमाग में सवाल आएगा कि मैम डेरिवेशन बता दो। बेटा तुमसे डेरिवेशन कभी पूछा ही नहीं जाएगा, तुम्हारे सिलेबस में ही नहीं है डेरिवेशन, तुम तो ऐसा समझ लो तुम्हारे सिलेबस में ही नहीं है डेरिवेशन, तो इसलिए तुमसे बोर्ड एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। तो इसलिए जो पूछा नहीं जाएगा वो पढ़ाया भी नहीं जाएगा, मतलब अपन पढ़ेंगे भी नहीं, है ना। इसलिए मैं तुमको यहाँ पर Mirror Formula का डेरिवेशन नहीं बता रही हूँ, बस तुमको मैंने बता दिया कि देखो ये है Mirror Formula और इसमें वी यू एफ का मतलब क्या है, ये सब तुमको मैंने एक्सप्लेन कर दिया। अच्छा, अब आप मुझसे बोलोगे कि मैम इस फॉर्मूले का मतलब क्या है, क्यों पढ़ रहे हैं? तो मैम न्यूमेरिकल्स बनते इसलिए पढ़ रहे हैं क्या? नहीं, ऐसा नहीं है। ये है इंपॉर्टेंट, ये फॉर्मूला बेटा है इंपॉर्टेंट, है ना, इसलिए अपन इसको पढ़ रहे हैं। आप बोलोगे कि मैम क्यों इंपॉर्टेंट है ये, क्या इसका सिग्निफिकेंस है, क्या इसकी इंपॉर्टेंस है? तो बेटा ये चीज़ तुम्हें ना फॉर्मूले में खुद ही दिख जाएगी, ज़रा तुम ध्यान लगाओ तो तुम्हें पता चलेगा कि यार इस Mirror फॉर्मूले में है क्या। Object distance, image distance and focal length. इसका मतलब ये है कि ये जो Mirror Formula है ये object distance, image distance and focal length के बीच में एक रिलेशन स्टेब्लिश कर देता है, है ना। ये Mirror Formula मिरर की फोकल लेंथ, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और इमेज डिस्टेंस के बीच में एक रिलेशन बना देता है, एक रिलेशन स्टेब्लिश कर देता है। सवाल कुछ इस तरीके के बनते हैं कि मान लो आ, सवाल ऐसा है कि तुम्हारे पास कोई Spherical Mirror है, कौन सा है अभी हम स्पेसिफाई नहीं कर रहे हैं, बस मान लो कि तुम्हारे पास कोई Spherical Mirror है और उसके इतने दूरी पर ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, मतलब कि तुम्हें ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दिया हुआ है, और मिरर से इतनी दूरी पर इमेज बन रही है, मतलब कि तुम्हें इमेज डिस्टेंस दिया हुआ है। तुम्हें निकालना होता है क्या, मिरर की फोकल लेंथ। तो अगर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है तुम्हारे पास, तुम्हारे पास यदि इमेज डिस्टेंस है तो तुम क्या कर सकते हो, इस फॉर्मूला का इस्तेमाल करके तुम मिरर की फोकल लेंथ निकाल सकते हो। सवाल ऐसा भी बनता है कि तुम्हें मिरर की फोकल लेंथ दी होती है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दिया होता है, तुम्हें पूछ मतलब तुमसे पूछा जाता है, तुमको बताना होता है कि भाई बताओ इमेज कितनी दूरी पर बनेगी मिरर से, मतलब कि तुम्हें इमेज डिस्टेंस बताना होता है, तो तुम अगेन इस फॉर्मूले का इस्तेमाल कर सकते हो। कभी कभी सवाल ऐसा भी होता है कि तुम्हें फोकल लेंथ दी होती है, तुम्हें इमेज का डिस्टेंस दिया होता है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस तुम्हें निकालना होता है कि बताओ कितनी दूरी पर जो है ना ऑब्जेक्ट रखा हुआ है मिरर के पोल से, तो तुम क्या करोगे, इसी फॉर्मूले का इस्तेमाल करते हुए निकालोगे ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। तो कहीं ना कहीं अपने दिमाग में बेटा ये चीज़ बिठा लो कि जो Mirror Formula होता है वो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, इमेज डिस्टेंस और फोकल लेंथ के बीच में एक रिलेशन स्टेब्लिश कर देता है, एक रिलेशनशिप हमें बना करके देता है कि देखो ये है relation focal length, object distance और इमेज डिस्टेंस के बीच का। ठीक है, डेरिवेशन तुम्हें आएगा नहीं तो आप बोलोगे कि मैम ठीक है, बेसिक सा फॉर्मूला है, याद हो गया है, अब एक काम करते हैं, अब सीधे हम न्यूमेरिकल्स जो ना सॉल्व करना शुरू कर देते हैं, जबकि अभी वो चीज़ नहीं हो पाएगी। क्यों नहीं हो पाएगी? क्योंकि अभी तक हमने Sign Conventions नहीं पढ़े हैं। अब आप बोलोगे कि मैम हाँ ये आपने बोला तो था कि अभी पढ़ेंगे, लेकिन मैम ये Sign Conventions पढ़ना ज़रूरी क्यों है? मतलब हमारे पास फॉर्मूला है तो बस अब लगाते हैं न्यूमेरिकल्स, वैल्यूज पुट करते हैं और करते हैं सॉल्व, क्या दिक्कत की बात है? ये Sign Conventions क्यों पढ़ने हैं बेटा? जब तक अपन Sign Conventions नहीं पढ़ेंगे ना Spherical Mirrors के लिए, तब तक ये फॉर्मूला सही तरीके से हम अप्लाई नहीं कर पाएंगे, और यदि इस फॉर्मूला हमने सही तरीके से अप्लाई नहीं किया तो फिर कैलकुलेशन में गड़बड़ियां होंगी, ब्लंडर होंगे और अल्टीमेटली क्या होगा, आंसर तुम्हारा सही नहीं आ पाएगा। तो अगर तुम चाहते हो कि ये फॉर्मूला तुम सही तरीके से लगा सको, अप्लाई कर सको, तो तुम्हारे लिए Sign Conventions को सबसे पहले पढ़ना बेहद ज़रूरी है। आप बोलोगे कि मैम Sign Conventions करते क्या है? तो देखो बेटा ऐसा है कि जब अपन न्यूमेरिकल्स सॉल्व करते हैं ना, मतलब Mirror formula के ऊपर जब अपन न्यूमेरिकल्स सॉल्व करते हैं तो हमें इस Mirror Formula में वैल्यूज पुट करनी होती हैं। हमें कभी v की वैल्यू पुट करनी होती है, कभी हमें ऑब्जेक्ट डिस्टेंस रखना होता है, कभी हमें फोकल लेंथ रखनी होती है। तो जब हम वैल्यूज पुट करते हैं ना, तो अलॉन्ग विद वैल्यूज बेटा हमें उनकी साइंस भी लेनी होती हैं। यानी कि मान लो कि अगर मुझे यहाँ पर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस रखना है तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस मैं नेगेटिव में रखूंगी या पॉजिटिव में रखूंगी, वो मुझे कौन बताएगा? Sign Conventions बताएंगे। मुझे यहाँ पर अगर इस फॉर्मूले में v की वैल्यू रखनी है तो मुझे नेगेटिव में लेनी है या पॉजिटिव में लेनी है, ये मुझे कौन बताएगा? मुझे सपना आएगा क्या? नहीं, मुझे Sign Conventions बताएंगे। मुझे मिरर की फोकल लेंथ नेगेटिव लेनी है पॉजिटिव लेनी है, ये मुझे कैसे पता चलेगा, कौन बताएगा? तो मुझे Sign Conventions बताएंगे। मैंने क्या बोला कि जब तक आप Sign Conventions नहीं पढ़ते हो, ये फॉर्मूला आप ठीक तरीके से नहीं लगा पाओगे, तो अल्टीमेटली क्या होगा, आपके कैलकुलेशन में गड़बड़ियां होंगी और आपका आंसर नहीं निकल पाएगा। अब आपको समझ में आया क्यों मैंने ऐसा कहा? क्योंकि Sign Conventions हमको ये बताते हैं कि इस फॉर्मूले में v की जो आप वैल्यू रखोगे वो नेगेटिव में रखोगे या पॉजिटिव में, u की जो आप वैल्यू रखोगे वो नेगेटिव में रखोगे या पॉजिटिव में, स्मॉल एफ की जो वैल्यू आप रखोगे वो नेगेटिव में रखोगे या पॉजिटिव में। क्योंकि बेटा अल्टीमेटली ये नेगेटिव पॉजिटिव जो होता है ना, ये हमारे कैलकुलेशन को सही भी कर सकते हैं और गलत भी कर सकते हैं। मतलब अगर तो हमने सही वैल्यूज रखी हैं along with their respective sign तो कैलकुलेशन सही होगी, आंसर सही आएगा। और अगर तुमने साइन सही नहीं लगाए हैं, कि अगर तुम्हें ऑब्जेक्ट डिस्टेंस सपोज तुम्हें नेगेटिव में लेना था लेकिन तुमने पॉजिटिव ले लिया, तो फिर क्या होगा? लाख तुम बेटा वैल्यू यहाँ पर सही रख दो, तुम्हारा आंसर सही नहीं आएगा क्योंकि कैलकुलेशन तुम्हारी गलत हो जाएगी। समझे? तो यहाँ पर इस फॉर्मूले में जो भी वैल्यूज पुट करनी है उनका साइन क्या लेना है वो हमें Sign Conventions ही बताते हैं। तो इसीलिए Sign Conventions को पढ़ना ज़रूरी है। आ जाओ पढ़ लेते हैं। इतना पढ़ लिया है तो Sign Conventions भी बेटा मुश्किल से 10 मिनट का टॉपिक है, पढ़ लेते हैं और आ, तब जाकर के अपन क्या कर सकते हैं, फिर न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने में सक्षम बन पाएंगे। ठीक है, चलो। तो नियम ये बोलता है कि सबसे पहले आपको बनानी है X Y plane. X Y plane का मतलब पता है ना, वो एक्स एक्सिस वाई एक्सिस है ना, वो बनानी है। आज अपन बना देते हैं। तो बेटा ये है आपकी कुछ इस तरीके से एक्स वाई प्लेन। सीधा बना है कि नहीं बना? चलो, ये है आपकी पूरी एक्स एक्सिस है ना, हॉरिजॉन्टल एक्सिस क्या होती है बेटा? एक्स एक्सिस होती। वर्टिकल वाली कौन सी होती है? वाई एक्सिस होती है। ठीक है, तो ये है पॉजिटिव एक्स, है ना, ये है पॉजिटिव एक्स, ये है पॉजिटिव वाई, एरो भी बना देते हैं, चलो ठीक है। ये है पॉजिटिव एक्स, ये है पॉजिटिव वाई, ये है नेगेटिव एक्स एक्सिस और ये है नेगेटिव वाई एक्सिस। ये भी सबको पता होगा बेटा, ये तो बेसिक मैथ्स है ना, राहुल सर पढ़ा देंगे, है ना, मुझसे मत पढ़ना। चलो, तो ये अपना एक्स वाई प्लेन हो गया, है ना, X axis Y axis, positive X axis, positive Y axis, negative X axis and negative Y axis, ठीक है। चलो, अब नियम ये बोलता है कि आपको इस एक्स वाई प्लेन पर Spherical Mirror को रखना है। ध्यान से सुनते जाना, मैंने क्या बोला, नियम ये बोलता है कि आपको इस एक्स वाई प्लेन पर Spherical Mirror को रखना है। Spherical Mirror से बेटा मेरा मतलब कॉन्केव भी है और कॉन्वेक्स भी है। ये मत समझना कि मैम को कॉन्केव से प्यार है तो मैम सिर्फ कॉन्केव की बात कर रही है, नहीं, ऐसा नहीं है बेटा, मैं कॉन्केव एंड कॉन्वेक्स दोनों की ही बात कर रही हूँ। और जो यहाँ पर मैं तुमको पढ़ाऊंगी ना, जो डायग्राम्स मैं ड्रॉ करूँगी वो मैं दोनों के लिए ड्रॉ कर दूंगी, चिंता नहीं करना, ठीक है। तो नियम ये बोलता है कि आपको इस एक्स वाई प्लेन पर ना आ, अपने Spherical Mirror को रखना है। तो आप बोलोगे कि मैम एक्स वाई प्लेन पर तो Spherical Mirror को रखने के कई सारे तरीके हो सकते हैं, जैसे कि आ, जैसे कि तुमको मैं बताती हूँ। आप बोलोगे कि मैम देखो, सपोज हमारे पास यदि कॉन्केव मिरर है, यदि हमारे पास कॉन्केव मिरर है तो उसको हम ऐसे भी रख सकते हैं, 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 है ना। मैम सपोज यदि हमारे पास कॉन्वेक्स मिरर है तो उसको हम ऐसे भी रख सकते हैं, ऐसे भी रख सकते हैं, ऐसे भी रख सकते हैं, ऐसे भी रख सकते हैं। मैम बहुत तरीकों से रख सकते हैं। नियम क्या है कि एक्स वाई प्लेन पर तुमको Spherical Mirror रखना है। तो Spherical Mirror को बेटा यहाँ पर रखने के तो कई सारे तरीके हो सकते हैं। कौन सा तरीका सही होगा, कौन बताएगा? तो नियम ही बताएगा। नियम क्या बोलता है कि आपको एक्स वाई प्लेन पर Spherical Mirror को तो रखना है, पर ऐसे रखना है कि उसकी जो प्रिंसिपल एक्सिस हो वो कहाँ आए, एक्स एक्सिस पर आए। नियम पूरा नहीं हुआ था, आधा ही मैंने बताया था, है ना। तो अपन को लगा था कि भाई Spherical Mirror को तो रखने के कई सारे तरीके हो सकते हैं, लेकिन कई सारे तरीके नहीं होते बेटा, एक ही तरीका होता है। और वो तरीका कैसे बनता है, क्योंकि नियम ये बोलता है कि भाई आपको ऐसे रखना है Spherical Mirror को यहाँ एक्स वाई प्लेन पर कि उसकी जो प्रिंसिपल एक्सिस है वो कोइंसाइड करे एक्स एक्सिस के साथ। मतलब कि प्रिंसिपल एक्सिस कहाँ है, प्रिंसिपल एक्सिस एक्स एक्सिस पर आए। तो फिर तो यार रखने का मतलब एक ही तरीका हुआ है ना। यदि मतलब यदि मान लो कि ये क्या है, एक्स एक्सिस है, मतलब मान लो क्या है ये एक्स एक्सिस, तो इसके ऊपर आ जाएगी मिरर की प्रिंसिपल एक्सिस। नियम क्या बोलता है कि प्रिंसिपल एक्सिस और एक्स एक्सिस को कॉन्साइड करना चाहिए। तो देखो ना कॉन्साइड हो तो गई, अरे तुम मिट क्यों गई भाई। हम्म, यहाँ देखो कि ये हो गई एक्स एक्सिस, ये हो गई एक्स एक्सिस, और देखो इसके ऊपर क्या आ गई, मिरर की प्रिंसिपल एक्सिस आ गई। और अगर मिरर की प्रिंसिपल एक्सिस ऐसे आ रही है, मिरर की प्रिंसिपल एक्सिस यदि ऐसे आ रही है, चलो कौन सा मिरर है अपने पास, सपोज एक कॉन्केव मिरर है, तो अगर कॉन्केव मिरर की प्रिंसिपल एक्सिस ऐसे आ रही है तो फिर तो कॉन्केव मिरर को कुछ इस तरह से ही रख सकते हैं बेटा अपन, कुछ इस तरीके से ही रख सकते हैं ऐसे, क्योंकि नियम क्या बोल रहा है कि प्रिंसिपल एक्सिस क्या होनी चाहिए, एक्स एक्सिस के ऊपर, तो आ तो गई, तो अब तो कॉन्केव मिरर को रखने का यही तरीका बनता है, है कि नहीं? क्योंकि प्रिंसिपल एक्सिस क्या होती है, एक इमेजिनरी लाइन है ना। व्हाट इज प्रिंसिपल एक्सिस? एक इमेजिनरी लाइन जो मिरर के सेंटर ऑफ कर्वेचर, फोकस और पोल को क्रॉस करती है। प्रिंसिपल एक्सिस क्या है बेटा, एक इमेजिनरी लाइन जो मिरर के पोल, फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर को क्रॉस करती है। तो अगर प्रिंसिपल एक्सिस ऐसे आ रही है तो फिर कॉन्केव मिरर को अपन ऐसे ही रख पाएंगे, और कोई तरीका नहीं है। आप बोलोगे कि मैम ऐसे भी तो रख सकते हैं, ऐसे भी तो रख सकते हैं, ऐसे भी तो रख सकते हैं, यहाँ भी तो रख सकते हैं, यहाँ भी तो रख सकते हैं। क्यों? क्योंकि एक और नियम होता है, वो दूसरा नियम क्या बोलता है कि आपको आपको Spherical Mirror को एक्स वाई प्लेन पर ऐसे रखना है कि उसकी प्रिंसिपल एक्सिस एक्स एक्सिस के ऊपर लाई करे, प्लस मिरर का जो पोल है वो ओरिजिन के साथ कॉन्साइड करे। ओरिजिन का मतलब समझते हो ना, जहां पर एक्स और वाई एक्सिस मिलती हैं। ये देखो ना, ये है ओरिजिन बेटा, ये ये दिख रहा है, ये है ओरिजिन जिसको कि अपन ओ से डिनोट करते हैं, है ना। तो नियम ये बोलता है कि ऐसे रखो एक्स वाई प्लेन पर अपने Spherical Mirror को कि उसकी प्रिंसिपल एक्सिस एक्स एक्सिस के ऊपर आए, और तो और मिरर का जो पोल है वो इस ओरिजिन के साथ कॉन्साइड करे, मतलब कि मिरर का पोल कहाँ है, मिरर का पोल आए ओरिजिन के ऊपर। तो फिर तो बेटा एक ही तरीका बचा है, फिर तो एक ही तरीका बचा है मिरर को रखने का कि मान लो यदि अपने पास है कॉन्केव मिरर तो उसे हमें कुछ इस तरीके से रखना होगा, लाइक दिस, क्योंकि प्रिंसिपल एक्सिस को कहाँ आना चाहिए, प्रिंसिपल एक्सिस को आना चाहिए एक्स एक्सिस के ऊपर, और ये है क्या, मिरर का पोल, तो पोल को कहाँ आना चाहिए, ओरिजिन के ऊपर, ओरिजिन के साथ उसको कॉन्साइड करना चाहिए। तो फिर तो बेटा बस एक आखिरी रास्ता तो यही बचा ना, कॉन्केव मिरर को एक्स वाई प्लेन पर रखने का। और कोई तरीका बचा? सारे तरीके जितने भी पॉसिबल तरीके थे ना, सब मैंने आपको बता दिया था। शुरुआत अपन ने करी थी कि मैम एक्स वाई प्लेन पर रखना है, कैसे भी रख सकते हैं, यहाँ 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 यहाँ। तो नियम दो बातें बोलता है कि पहली बात तो ये कि प्रिंसिपल एक्सिस एक्स एक्सिस पर आनी चाहिए, और दूसरा दूसरा क्या कि मिरर का पोल आना चाहिए ओरिजिन के ऊपर। तो उस हिसाब से केवल एक ही ये सही तरीका बैठता है कॉन्केव मिरर को एक्स वाई प्लेन पर रखने का। ठीक है, अब दूसरा नियम क्या बोलता है? दूसरा नियम ये बोलता है कि भाई ऑब्जेक्ट को आपको हमेशा नेगेटिव एक्स एक्सिस पर रखना है। कुछ बच्चे इस पे भी ऑब्जेक्शन उठा देते हैं कि मैम केवल यही तरीका नहीं हो सकता है, एक और तरीका हो सकता है। जैसे कि ये अपनी एक्स वाई प्लेन हो गई है, प्रिंसिपल एक्सिस को आना चाहिए कहाँ, एक्स एक्सिस के ऊपर। ये देखो आगे प्रिंसिपल एक्सिस एक्स एक्सिस के ऊपर, और मिरर का पोल आना चाहिए कहाँ, ओरिजिन के ऊपर। तो मैम कॉन्केव मिरर को ऐसे भी तो रख सकते हैं ना। कितने ऐसे बच्चे होंगे जो जिनके दिमाग में ये बात आई होगी कि मैम अगर ऐसे रख सकते हैं तो वैसे भी तो रख सकते हैं, क्योंकि इस तरीके से रखने में भी क्या हो रहा है, दोनों कंडीशंस यहाँ पर सेटिस्फाई हो रही हैं कि प्रिंसिपल एक्सिस आनी चाहिए एक्स एक्सिस के ऊपर और मिरर का पोल कॉन्साइड करना चाहिए ओरिजिन के साथ। तो मैम दोनों कंडीशंस यहाँ भी तो सेटिस्फाई हो रही हैं, तो हम मिरर मिरर को ऐसे भी रख सकते हैं, ये भी सही है, ये भी सही है। लेकिन एनसीईआरटी मना कर देती है, एनसीईआरटी बोलती है कि नहीं ये तरीका नहीं हो सकता, सही तरीका यही होगा। क्यों? क्योंकि एनसीईआरटी बोलती है कि भैया ऑब्जेक्ट को आपको हमेशा नेगेटिव एक्स एक्सिस पर ही रखना है। एनसीईआरटी की ये क्लियर वर्ड्स हैं कि आपको हमेशा ऑब्जेक्ट को नेगेटिव एक्स एक्सिस पर रखना है। नेगेटिव एक्स एक्सिस पर मतलब यहाँ पर। तो आप खुद बताओ बेटा, यदि ये वाले केस को आप सही मानते हो और ऑब्जेक्ट को आप कहाँ रखते हो, नेगेटिव एक्स एक्सिस पर रखते हो, तो ऑब्जेक्ट कहाँ आ जाता है, in front of the mirror. In front of the mirror का मतलब क्या, अपन पहले पढ़ चुके हैं, मिरर के रिफ्लेक्टिंग सरफेस के तरफ। भाई ये मिरर है, ये इसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, और इसके तरफ जो भी होगा उसको अपन क्या बोलेंगे, in front of the mirror, mirror के सामने। तो यदि आप इस केस में ऑब्जेक्ट को रखते हो नेगेटिव एक्स एक्सिस पर, तो ऑब्जेक्ट कहाँ आ जाता है, in front of the mirror. यानी कि यहाँ पर मिरर के ऊपर ऑब्जेक्ट से निकलने वाली light रेज निकलेंगी, रिफ्लेक्शन होगा, रिफ्लेक्टेड रेज मिलेंगी, और जहां मिलेंगी इमेज का फॉर्मेशन हो जाएगा। मतलब कि यहाँ पर तो बेटा हंड्रेड परसेंट क्या होगा, इस केस में इमेज बनेगी ऑब्जेक्ट की, क्योंकि ऑब्जेक्ट कहाँ आ रहा है, in front of the mirror. तो जो भी light रेज आएंगी गिरेंगी और इसके बाद में रिफ्लेक्शन हो जाएगा और इमेज बन जाएगी। लेकिन मान लो कि अगर आप इस केस को सही मानते हो, है ना, अगर आप बोलो कि नहीं मैम ये वाला भी तो केस पॉसिबल है ना, क्योंकि यहाँ पर भी तो दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो रही हैं, तो हम तो यही मान के चलेंगे सही, ठीक है। तो एनसीईआरटी का जो नियम है, जो साइन कन्वेंशन बोलता है, नियम बोलता है, क्या बोलता है कि ऑब्जेक्ट को आपको हमेशा नेगेटिव एक्स एक्सिस पर रखना है। तो उस हिसाब से यदि आप कहाँ रखोगे ऑब्जेक्ट को, यहाँ पर, है ना, मान लो कि आपने यहाँ पर रख दिया है ऑब्जेक्ट को नेगेटिव एक्स एक्सिस पर, तो बेटा तुम्हें क्या लगता है इस केस में इमेज का फॉर्मेशन हो पाएगा? यहाँ पर तो हो रहा था, यहाँ हो पाएगा क्या? यहाँ पे नहीं हो पाएगा। क्यों नहीं हो पाएगा? क्योंकि हमने मिरर के सामने ऑब्जेक्ट को नहीं रखा है बेटा। इस केस में तो हमने ऑब्जेक्ट को मिरर के पीछे रखा है, बिहाइंड द मिरर रखा है। बिहाइंड द मिरर का मतलब क्या है बेटा? ये मिरर का रिफ्लेक्टिंग सरफेस है और जो दूसरा वाला सरफेस है वो नॉन रिफ्लेक्टिंग है, वहां पर सिल्वरिंग की हुई है, ऊपर रेड पेंट लगाया हुआ है। तो यहाँ पर अगर आप कोई भी ऑब्जेक्ट को रखोगे ना बेटा, तो यहाँ पर तो रिफ्लेक्शन होने से रहा, और अगर रिफ्लेक्शन ही नहीं हुआ तो फिर इमेज कहाँ बनेगी? नहीं बनेगी। तो ऑब्जेक्ट को बेटा हमेशा मिरर के सामने रखना चाहिए, पीछे नहीं रखना चाहिए। अपने आप को अगर देखना चाहते हो मिरर के, तो मिरर के सामने जाके खड़े होंगे ना, मिरर के पीछे तो नहीं अपन जाके खड़े हो जाएंगे कि देखो हमारी इमेज बनेगी। अरे कैसे बात कर दी, ठीक है। तो ये वाला केस हंड्रेड परसेंट बेटा अपन कंसिडर नहीं कर पाएंगे, रियली सॉरी। केस अपना यही बनता है कि ऑब्जेक्ट को कुछ ऐसे रखो, सॉरी एक्स वाई प्लेन पर अपने Spherical Mirror को कुछ ऐसे रखो कि उसकी प्रिंसिपल एक्सिस लाई, लाई करे कहाँ, एक्स एक्सिस पर, उसका पोल कोइंसाइड करे ओरिजिन के साथ। और दूसरा नियम क्या बोलता है, दूसरा नियम क्या बोलता है कि ऑब्जेक्ट को आप हमेशा नेगेटिव एक्स एक्सिस पर ही रखोगे, ठीक है। ऑब्जेक्ट को आप हमेशा नेगेटिव एक्स एक्सिस पर ही रखोगे। इसका मतलब क्या है बेटा? इसका मतलब ये है कि for concave mirror and for convex mirror also object distance is always negative. Object distance मैंने आपको अभी अभी बताया था क्या होता है, और कई बार बताया था कि ऑब्जेक्ट की पोजीशन, ऑब्जेक्ट जहां भी है प्रिंसिपल एक्सिस पर, ठीक है, वो हो जाती है उसकी पोजीशन, और मिरर के पोल के बीच का डिस्टेंस क्या कहलाता है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, है ना, स्मॉल you. तो बेटा ऑब्जेक्ट ये है ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस और ये है मिरर का पोल। तो आप खुद बताओ कि अगर मैं आपको बोलूं कि बेटा ये एक्स वाई प्लेन है और यहाँ पर मैंने कॉन्केव मिरर रखा है और उसके सामने यहाँ पर मैंने ऑब्जेक्ट रखा है प्रिंसिपल एक्सिस पर, तो जरा बताओ ऑब्जेक्ट और मिरर के पोल के बीच का डिस्टेंस क्या है? तो ये डिस्टेंस नापने के लिए बेटा आप कहाँ से नापोगे? नेगेटिव एक्स एक्सिस से नापोगे कि नहीं नापोगे? एनसीईआरटी ये साइन कन्वेंशन खुद ये बोल रहा है, नियम खुद ये बोल रहा है कि भैया ऑब्जेक्ट को आप हमेशा कहाँ रखोगे, यू नो लेफ्ट साइड पर रखोगे, नेगेटिव एक्स एक्सिस पर रखोगे। तो अगर ऑब्जेक्ट हमेशा नेगेटिव एक्स एक्सिस पर रहेगा, यदि ऑब्जेक्ट हमेशा नेगेटिव एक्स एक्सिस पर रहेगा बेटा, तो उसका जो डिस्टेंस होगा ना मिरर के पोल से, वो अपन कहाँ से मेजर करेंगे, कहाँ से नापेंगे? नेगेटिव एक्स एक्सिस से ही तो नापेंगे ना। तो इसका मतलब क्या कि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमेशा नेगेटिव होता है। और जो मैं बार बार बोलूँ ना हमेशा हमेशा, ये हमेशा से मेरा मतलब सिर्फ मिरर्स के केस में नहीं है, आगे जाकर के जब अपन स्फेरिकल लेंसेज पढ़ेंगे ना, वहां पर भी ऑब्जेक्ट आप हमेशा नेगेटिव एक्स एक्सिस पर ही लोगे। तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को आप वहां पर भी नेगेटिव एक्स एक्सिस से ही मेजर करोगे। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस बेटा वहां भी हमेशा नेगेटिव ही रहेगा। कुछ चीजें फिक्स होती हैं, मैं बार बार बोल रही हूँ, उनको आप चेंज नहीं कर सकते हो।
तो चाहे तुम्हारे पास कॉन्केव मिरर हो, कॉन्वेक्स मिरर हो, कॉन्केव लेंस हो, कॉन्वेक्स लेंस हो, object distance is always negative, always, कोई एक्सेप्शन नहीं होगा यहाँ पर, ठीक है। क्योंकि ऑब्जेक्ट हमेशा कहाँ आता है, नेगेटिव एक्स एक्सिस से, नेगेटिव एक्स एक्सिस पर आता है ऑब्जेक्ट, तो उसका जो डिस्टेंस होगा मिरर के पोल से वो अपन हमेशा कहाँ से नापेंगे, नेगेटिव एक्स एक्सिस से नापेंगे, इसलिए ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमेशा नेगेटिव रहेगा, ठीक है। चलो, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस बेटा हमेशा नेगेटिव रहेगा। एक काम करते हैं ना, चलो ठीक है, अपन अभी कॉन्केव की बात करते हैं, आगे जाकर के अपन कॉन्वेक्स की भी बात कर लेंगे, ठीक है। अब अपन बात करते हैं ऑब्जेक्ट की हाइट की। ऑब्जेक्ट के हाइट की, आप बोलोगे कि मैम ऑब्जेक्ट की हाइट वो भी नापनी पड़ती है क्या? ऑफ कोर्स भाई, आपको पता करना है कि इमेज मैग्नीफाइड बन रही है या सेम साइज की बन रही है या डिमिनिश्ड बन रही है, तो वो आप कैसे पता लगाओगे भाई? जब आपके पास ऑब्जेक्ट की हाइट होगी फिर आप इमेज की हाइट निकालोगे, ऑब्जेक्ट और इमेज की हाइट निकालने के बाद आप कंपेयर कर पाओगे ना। मैं आपको बोलूँ कि बेटा ऑब्जेक्ट की कोई हाइट है ही नहीं, मतलब जो भी हाइट होगी मैं नहीं बता रही, और इमेज की हाइट कितनी बन रही है, इमेज जो बन रही है उसकी हाइट है पचास सेंटीमीटर। तो जब तक मैं आपको ऑब्जेक्ट की हाइट नहीं बताऊंगी तब तक आप इमेज की हाइट मैग्नीफाइड है, सेम साइज की है या स्मॉल साइज की है, ये आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हो क्या? नहीं लगा सकते हो। क्यों? जैसे मैंने अपनी मम्मा को बोला, मैंने अपनी मम्मा को बोला कि मम्मा आ, मेरे आ, मैंने जो है क्लास में आ, आ, मेरी क्लास में फिफ्थ रैंक आई है, मेरी क्लास में फिफ्थ रैंक आई है। तो फिफ्थ रैंक सुन करके मेरी मम्मा खुश हो जाएंगे कि चलो अच्छा लड़की ने अच्छा करा है ना, फिफ्थ रैंक आई है। जब तक कि मैं उनको ये नहीं बताऊंगी कि मेरी जो रैंक है या मेरी जो क्लास है उसमें सौ बच्चे पढ़ रहे थे, सौ बच्चों में से मेरी फिफ्थ रैंक आई है, तब तक मम्मी मेरी मेरे पोटेंशियल का अंदाज़ा नहीं लगा पाएंगी। और अगर मैं बोल दूँ कि मम्मी मेरी क्लास में तो थे ही कितने बच्चे, छः बच्चे, उसमें से मैं फिफ्थ पोजीशन पे आई हूँ, तो फिर मम्मी को मेरी असली पोटेंशियल का मतलब पता चलेगा, है कि नहीं? तो अन, आ, क्या बोलते हैं, कंपेयर करने के लिए बेटा कुछ रेफरेंस भी तो होना चाहिए ना। तो ऑब्जेक्ट की हाइट और इमेज की हाइट भी मेजर करनी पड़ती है, तब जा करके हम कंपेयर कर पाते हैं कि भाई ऑब्जेक्ट यदि 10 सेंटीमीटर है, इमेज अगर बन रही है 20 सेंटीमीटर लंबी, मतलब इमेज मैग्नीफाइड है। यदि ऑब्जेक्ट की हाइट 10 सेंटीमीटर है, इमेज की हाइट बन रही है 5 सेंटीमीटर, इसका मतलब इमेज डिमिनिश्ड है, है ना। तो अपन को हाइट भी कैलकुलेट करनी पड़ती है। अगले सेशन में नहीं, अगले से अगले सेशन में अपन बात करेंगे मैग्निफिकेशन की, तो वहां पर अपन को इमेज की हाइट और ऑब्जेक्ट की हाइट के बारे में और बात करनी होगी, ठीक है। तो यहाँ पर फिलहाल अपन बात करते हैं ऑब्जेक्ट की हाइट की। तो बेटा देखो, नियम ये बोलता है कि ऑब्जेक्ट को आपको हमेशा प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर ही रखना है। अब ये तो बेटा देखो कॉमन सेंस वाली बात भी है ना, अगर तुम मिरर के सामने कोई ऑब्जेक्ट रखते हो तो सीधा ही रखोगे ना, उल्टा तो नहीं रखोगे भाई। तो रोज सुबह तुम उठ करके अपने घर में आईना जो लगा हुआ है उसके तुम सामने जाकर के खड़े होते हो, खुद को रेडी करते हो, बाल वाल बनाते हो, है ना, मेकअप वगैरह करते हो, तो तुम क्या उल्टा खड़े होते हो क्या उसके सामने?
हमेशा सीधे ही जाकर के खड़े होते हो ना। तो नियम भी यही बोलता है कॉमन सेंस वाला कि ऑब्जेक्ट हमेशा मिरर के सामने, Spherical Mirror के सामने अपराइट पोजीशन पर ही लिया जाएगा। अपराइट पोजीशन का मतलब यह है इरेक्ट, इरेक्ट का मतलब यह है कि हमेशा प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर ही होगा ऑब्जेक्ट, समझे? तो अगर ऑब्जेक्ट हमेशा, अगर ऑब्जेक्ट हमेशा आ, क्या बोलते हैं, इरेक्ट होगा, इसका मतलब क्या कि इसकी जो हाइट होगी बेटा वो हमेशा हम कहाँ से नापेंगे? पॉजिटिव वाई एक्सिस से। ऑब्जेक्ट को कभी भी बेटा उल्टा करके मत रखना Spherical Mirror के सामने, चाहे वो कोई सा भी क्यों ना हो, हमेशा ऑब्जेक्ट को सीधा ही रखा जाता है। बोले तो इरेक्ट, बोले तो अपराइट, बोले तो प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर। तो यदि ऑब्जेक्ट हमेशा प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर ही लाई करेगा तो उसकी जो हाइट होगी वो हम कहाँ से नापेंगे? हाइट को अपन नापेंगे पॉजिटिव वाई एक्सिस से। इसका मतलब ऑब्जेक्ट की हाइट हमेशा क्या होगी? पॉजिटिव होगी। कुछ चीजें फिक्स होती हैं, जो चीजें फिक्स होती हैं वो यहाँ पर मैं लिखती जा रही हूँ कि ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस हमेशा नेगेटिव होता है, ऑब्जेक्ट की हाइट हमेशा पॉजिटिव होती है। क्यों? नियम ये बोलता है कि ऑब्जेक्ट हमेशा एक्स एक्सिस पर रखा जाएगा, तो इसलिए उसका डिस्टेंस हमेशा कहाँ से नापेंगे अपन? मिरर से, मतलब उसका जो डिस्टेंस होगा फ्रॉम द मिरर वो हमेशा हम मेजर करेंगे from the negative X axis. Object को हमेशा प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर रखा जाएगा अपराइट पोजीशन में, इसलिए उसकी हाइट को हमेशा अपन पॉजिटिव एक्सिस से मेजर करेंगे, इसलिए उसकी हाइट हमेशा पॉजिटिव होगी। ठीक है, अब ये है क्योंकि अपना कॉन्केव मिरर, यहाँ पर अभी अपन बात कर रहे हैं कॉन्केव मिरर की, ठीक है, ये अभी अपन बात कर रहे हैं बेटा कॉन्केव मिरर की, अरे कॉन्केव मिरर की, तो बेटा कॉन्केव मिरर का जो फोकस होता है वो कहाँ लाया करता है, ये अपन पढ़ चुके हैं ना अपने प्रीवियस सेशंस में। कॉन्केव मिरर का बेटा फोकस कहाँ लाया करता है? कॉन्केव मिरर का फोकस मिरर के सामने ही लाया करता है, in front of the mirror, मतलब कि जो उसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है उसी साइड में पड़ता है उसका फोकस, है कि नहीं? भाई फोकस निकालने के लिए अपन क्या करते हैं, याद करो पिछला सेशन अपन ने पढ़ा है कि पैरेलल इंसिडेंट रेज आती हैं, रिफ्लेक्शन होता है, आफ्टर रिफ्लेक्शन जो रिफ्लेक्टेड रेज होती हैं उनको कॉन्केव मिरर, क्योंकि ये कन्वर्जिंग टाइप का मिरर है तो आफ्टर रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्टेड रेज को ये प्रिंसिपल एक्सिस के एक पॉइंट पर कन्वर्ज करवाने की कोशिश करता है। सारी रिफ्लेक्टेड रेज को ये कॉन्केव मिरर बेटा मजबूर कर देता है कि वो प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर एक कॉमन पॉइंट के ऊपर आकर के मिल जाए, कन्वर्ज हो जाए। उस पॉइंट ऑफ कन्वर्जेंस को ही हम क्या बोलते हैं, फोकस बोलते हैं, है कि नहीं? तो फोकस कहाँ लाया करता है, है ना, फोकस कहाँ लाया करता है कॉन्केव मिरर का? देखो यहाँ पर भी मैंने बनाया था, अरे बनाया तो था, ये देखो कहाँ लाया करता है, मिरर के सामने लाया करता है, in front of the mirror. In front of the mirror का मतलब क्या है, ऑन द एक्स एक्सिस। कौन सी X axis? Negative X axis. Focus कहाँ लाया करेगा बेटा, इसका फोकस लाया करेगा यहाँ नेगेटिव एक्स एक्सिस पर।
तो जो फिर अपन फोकल लेंथ नापेंगे, what is focal length? Focus और पोल के बीच का डिस्टेंस। तो इस केस में कॉन्केव मिरर के बीच, कॉन्केव मिरर के केस में जो अपन फोकल लेंथ नापेंगे ना बेटा मिरर की, वो कहाँ से नापेंगे? नेगेटिव एक्स एक्सिस से नापेंगे। इसका मतलब क्या कि फोकल लेंथ भी हमेशा नेगेटिव होगी। साइन कन्वेंशंस के नियम होते हैं बेटा, समझे कि नहीं समझे? कि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमेशा नेगेटिव होगा, ऑब्जेक्ट की हाइट हमेशा पॉजिटिव होगी, और क्योंकि ये कॉन्केव मिरर है तो इसकी जो फोकल लेंथ होगी वो नेगेटिव में आएगी हमेशा। क्यों? क्योंकि फोकस कहाँ लाया करता है कॉन्केव मिरर का? मिरर के सामने, सामने मतलब एक्स एक्सिस पर, नेगेटिव एक्स एक्सिस पर। तो जो डिस्टेंस होगा फोकस और पोल के बीच का फोकल लेंथ, वो अपन कहाँ से नापेंगे? नेगेटिव एक्स एक्सिस से। तो फोकल लेंथ यहाँ पर क्या होगी? हमेशा नेगेटिव ही होगी। मैंने आपको यही तो बताया था ना कि जब अपन Mirror Formula लगाते हैं तो you, we और एफ की जो वैल्यूज हैं वो तो रखनी होती, लेकिन साइन क्या रखने होते हैं वो हमको Sign Conventions बताते हैं। ठीक है, अब अपन ने ऑब्जेक्ट के बारे में बात कर ली, फोकल लेंथ के बारे में बात कर ली, अब अपन बात करते हैं इमेज की। तो आपको पता होगा कि मोस्ट ऑफ द केसेस जो कॉन्केव मिरर है वो इमेज कैसी बनाता है? Real inverted. रियल इन्वर्टेड का मतलब क्या है कि इमेज कहाँ बनती है? मिरर के सामने, in front of the mirror. याद है कि नहीं? जब ऑब्जेक्ट रखा होता है इन्फिनिटी पे, इमेज कहाँ बनती है? फोकस पर। जब ऑब्जेक्ट रखते हैं beyond centre of curvature, image कहाँ बनती है? Between centre of curvature and focus. जब ऑब्जेक्ट को अपन रखते हैं कॉन्केव मिरर के सामने एट सेंटर ऑफ कर्वेचर, तो इमेज भी कहाँ बनती है? सेंटर ऑफ कर्वेचर पर। जब अपन ऑब्जेक्ट को रखते हैं बिटवीन सी एंड एफ, तो इमेज कहाँ बनती है? बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर। जब अपन ऑब्जेक्ट को रखते हैं एट फोकस, तो इमेज कहाँ बनती है? इन्फिनिटी पे, है ना। तो मोस्ट ऑफ द केसेस में कॉन्केव मिरर क्या करता है बेटा? रियल और इन्वर्टेड इमेज ही बनाएगा। मतलब कि रियल इमेज का मतलब क्या है बेटा? कि वो इमेज मिरर के सामने बनेगी, फ्रंट में बनेगी, उसके रिफ्लेक्टिंग सरफेस के तरफ बनेगी, यानी कि नेगेटिव एक्स एक्सिस पर बनेगी, नेगेटिव एक्स एक्सिस पर। तो इस केस में यदि इमेज और पोल के बीच का डिस्टेंस निकालना तो हम कहाँ से नापेंगे? नेगेटिव एक्स एक्सिस से। यानी कि यहाँ पर क्या होगा बेटा? इमेज डिस्टेंस नेगेटिव हो जाएगा, है ना। इमेज डिस्टेंस नेगेटिव हो जाएगा, क्योंकि इमेज अधिकतर कहाँ बन रही है? कॉन्केव मिरर कहाँ बना रहा है अधिकतर इमेज? कैसी बना रहा है? रियल एंड इन्वर्टेड मिरर के सामने बन रही है, नेगेटिव एक्स एक्सिस पर इमेज बन रही है। तो उसका जो डिस्टेंस होगा मिरर से वो कहाँ से नापेंगे? नेगेटिव एक्स एक्सिस से। तो इमेज डिस्टेंस भी क्या होगा? नेगेटिव हो जाएगा। इमेज की हाइट भी क्या होगा बेटा? नेगेटिव होगी। इमेज भी, इमेज की जो हाइट है वो भी नेगेटिव होगी। क्यों? क्योंकि मोस्ट ऑफ द केसेस में कॉन्केव मिरर क्या करता है? रियल और इन्वर्टेड इमेज बनाता है ना बेटा। उल्टी इमेज बन रही है, उल्टी है बोले तो प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे इमेज बन रही है, तो अगर इन्वर्टेड इमेज बनती है, उल्टी इमेज बनती है, तो उसकी हाइट को अपन कहाँ से नापेंगे? उसकी हाइट को अपन नापेंगे ना नेगेटिव वाई एक्सिस से। तो इमेज की हाइट क्या हो जाएगी? नेगेटिव नहीं हो जाएगी? भाई ऑब्जेक्ट को आप हमेशा ऊपर रखते हो प्रिंसिपल एक्सिस के, तो उसकी हाइट हमेशा कहाँ से नापते हैं? पॉजिटिव वाई एक्सिस से। अब जब अगर रियल इन्वर्टेड इमेज बन रही है तो इमेज कहाँ बनेगी? प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे, तो उसकी हाइट को कहाँ से नापेंगे? नेगेटिव वाई एक्सिस से। तो इस केस में क्या होगा? इमेज क्या हो जाएगी? नेगेटिव हो जाएगी उसकी हाइट, है कि नहीं? लेकिन फिर आता है एक आखिरी केस कॉन्केव मिरर का, कब? जब अपन ऑब्जेक्ट को रखते हैं पोल और फोकस के बीच में। तो मैम एक आखिरी केस, जब अपन कॉन्केव मिरर के सामने ऑब्जेक्ट को रखते हैं उसके पोल और फोकस के बीच में, तो इमेज कहाँ बनती है? मिरर के पीठ पीछे बन जाती है ना मैम। माना कि मोस्ट ऑफ द केसेस में ये रियल इन्वर्टेड इमेज बनाता है, बट एक केस तो यहाँ पर भी ऐसा होता है ना जहाँ पर ये वर्चुअल और इरेक्ट इमेज बना देता है। तो उस केस में क्या होगा? तो यदि ये कॉन्केव मिरर वर्चुअल और इरेक्ट इमेज बनाएगा बेटा, तो इस केस में इमेज जो है वो पॉजिटिव एक्स एक्सिस, भाई मिरर के पीछे बन रही है इमेज, है ना। वर्चुअल इमेज का मतलब क्या है कि इमेज बन रही है मिरर के पीछे, मिरर के पीछे मतलब कहाँ? पॉजिटिव एक्स एक्सिस पर। तो इस केस में इमेज और मिरर के बीच का जो डिस्टेंस होगा ना, वो हम कहाँ से नापेंगे? पॉजिटिव एक्स एक्सिस से नापेंगे। तो इस केस में इमेज डिस्टेंस क्या हो जाएगा? पॉजिटिव हो जाएगा। इसका मतलब क्या? इसका मतलब ये कि मैम इमेज डिस्टेंस पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है in case of concave mirror. Exactly, sorry, concave mirror के केस में इमेज डिस्टेंस नेगेटिव भी हो सकता है और पॉजिटिव भी हो सकता है। नेगेटिव कब होगा इमेज डिस्टेंस? जब इमेज बनेगी नेगेटिव एक्स एक्सिस पे, यानी कि रियल इन्वर्टेड। और एक लौता केस जहां पर ये वर्चुअल इमेज बनाता है, इमेज बनती है मिरर के पीछे on the positive X axis, तो वहां पर इमेज डिस्टेंस भी क्या होगा? पॉजिटिव हो जाएगा। इमेज डिस्टेंस वहां पर पॉजिटिव हो जाएगा, है ना। तो इमेज डिस्टेंस नेगेटिव भी हो सकता है और पॉजिटिव भी हो सकता है कॉन्केव मिरर के केस में, ठीक है। देन व्हाट अबाउट इमेज की हाइट? कि मैम जब रियल इन्वर्टेड इमेज बनती है तो उस केस में तो इमेज की हाइट नेगेटिव हो जाती है, लेकिन अगर वर्चुअल इरेक्ट बन गई, इरेक्ट का मतलब क्या? प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर, और इस केस में इमेज की हाइट कहाँ से नापेंगे? पॉजिटिव वाई एक्सिस से। तो मतलब मैम इमेज की हाइट क्या हो जाएगी? इमेज की हाइट पॉजिटिव हो जाएगी। एग्जैक्टली। ऊपर की तीन चीजें फिक्स होती हैं कॉन्केव मिरर में, लेकिन नीचे की दो चेंज हो सकती हैं। ऑब्जेक्ट की हाइट, ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस और focal length in case of concave mirror ये हमेशा फिक्स रहेगा। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमेशा नेगेटिव, ऑब्जेक्ट की हाइट हमेशा पॉजिटिव और फोकल लेंथ हमेशा नेगेटिव। इमेज डिस्टेंस और इमेज की हाइट वेरी कर सकती है। इमेज डिस्टेंस पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। मोस्ट ऑफ द केसेस में नेगेटिव होता है क्योंकि इमेज कैसी बनती है, रियल इन्वर्टेड। सिर्फ वर्चुअल जब इमेज बनेगी तो इमेज डिस्टेंस क्या होगा, पॉजिटिव में आएगा। इमेज की हाइट भी जनरली क्या होती है, नेगेटिव भी होती है क्योंकि वो इन्वर्टेड इमेज बनती है। लेकिन एक केस जहां पर इमेज बनती है वर्चुअल और इरेक्ट, वहां पर इमेज की जो हाइट है फिर वो क्या हो जाएगी बेटा, पॉजिटिव हो जाएगी। जहां भी नोट्स बनाते हैं बेटा लिख लो ये पूरा, ये नोट्स बन रहे हैं आपके और कुछ नहीं हो रहा है, ठीक है। तो साइन कन्वेंशंस के साथ साथ मैं आपको बहुत कुछ और भी पढ़ाती जा रही हूँ, तो ये चीज़ें फिक्स होती हैं, ये तीनों चीज़ें फिक्स होंगी और ये वेरी करेगा। वो डिपेंड करता है कि इमेज का नेचर क्या है। अगर रियल इन्वर्टेड होगी तो इमेज का जो डिस्टेंस है वो भी नेगेटिव होगा और हाइट भी नेगेटिव होगी। और अगर वर्चुअल इरेक्ट इमेज बनाई है इसने कॉन्केव मिरर ने, तो फिर इमेज की हाइट भी पॉजिटिव होगी और इमेज का डिस्टेंस भी क्या होगा, पॉजिटिव में जाएगा, ठीक है। अब अपन बात करते हैं बच्चों कॉन्वेक्स मिरर की। जैसे कि अपन ने कॉन्केव मिरर पढ़ा है, वैसे ही अब अपन को पढ़ना है कॉन्वेक्स मिरर। तो आ जाओ, सबसे पहले अपन क्या करते हैं, एक्स वाई प्लेन बना लेते हैं लाइक दिस, ठीक है। ये है पॉजिटिव एक्स एक्सिस, ये है पॉजिटिव वाई एक्सिस, ये है नेगेटिव वाई एक्सिस और ये है पॉजिटिव एक्स एक्सिस, ठीक कि नहीं? अरे ठीक है, चलो अब नियम क्या बोलता है, इस एक्स वाई प्लेन पर रखना है कॉन्वेक्स मिरर को। तो आप बोलोगे कि मैम बहुत तरीके हैं रखने के, अरे बहुत तरीके हैं, ऐसे रख दो, ऐसे रख दो, ऐसे रख दो, ऐसे रख दो, कैसे भी रख दो मैम कौन देख रहा है। अरे ऐसे कैसे भी नहीं रख सकते। नियम दो चीज़ें बोलता है, नियम दो चीज़ें बोलता है कि भाई एक्स वाई प्लेन पर अपने कॉन्वेक्स मिरर को ऐसे रखो कि उसकी जो प्रिंसिपल एक्सिस है वो एक्स एक्सिस पर लाए करे और जो उसका पोल है वो ओरिजिन के साथ कोइंसाइड हो। तो आप बोलोगे कि मैम उस केस में तो फिर कुछ ऐसा होना चाहिए मामला कि प्रिंसिपल एक्सिस कहाँ आनी चाहिए, प्रिंसिपल एक्सिस आनी चाहिए एक्स एक्सिस पर, ठीक है, और पोल कहाँ आना चाहिए, पोल आना चाहिए ऐसे ओरिजिन के ऊपर। तो मैम इस केस में तो आ, मतलब फिर हम ऐसे ही रख पाएंगे अपने, ऐसे ही रख पाएंगे अपने कॉन्वेक्स मिरर को, क्योंकि भाई प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर आनी चाहिए, प्रिंसिपल एक्सिस आनी चाहिए एक्स एक्सिस के ऊपर और पोल आना चाहिए ओरिजिन के ऊपर। तो मैम ऐसे रख दिया हमने अपना कॉन्वेक्स मिरर, ठीक रखा ना? क्यों?
एनसीईआरटी का नियम क्या बोलता है कि ऑब्जेक्ट हमेशा कहाँ आएगा? ऑब्जेक्ट आएगा हमेशा नेगेटिव एक्स एक्सिस पर। यार यहाँ पे मैंने पॉजिटिव कैसे लिख दिया? अरे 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 गलती हो गई, गलती हो गई बेटा, ये नेगेटिव एक्स एक्सिस है ना, ये आपको पता ही होगा ना, गलती से यहाँ पर मैंने पॉजिटिव लिख दिया। This is negative x axis. तो आ, वो नियम ये बोलता है कि भाई जो ऑब्जेक्ट है वो हमेशा नेगेटिव एक्स एक्सिस पर आएगा। तो अगर आप अपने कॉन्वेक्स मिरर को बेटा ऐसे रखोगे एक्स वाई प्लेन पर और नियम के हिसाब से चलोगे तो ऑब्जेक्ट कहाँ आएगा? पॉजिटिव एक्स एक्सिस पर आएगा। तो तुम्हें लगता है कि कभी ये कॉन्वेक्स मिरर इस ऑब्जेक्ट की इमेज बना पाएगा? क्यों? आप ध्यान दो ना कि ऑब्जेक्ट अभी लाए कहाँ कर रहा है। माना कि वो नेगेटिव एक्स एक्सिस पर लाए कर रहा है, लेकिन अभी ऑब्जेक्ट है कहाँ? मिरर के पीछे। बेटा ये कॉन्वेक्स मिरर है, ये है उसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस। तो यहाँ पर अगर रिफ्लेक्टिंग सरफेस की तरफ कोई ऑब्जेक्ट कोई ऑब्जेक्ट को रखोगे ना, यदि आप मिरर के रिफ्लेक्टिंग सरफेस की तरफ कोई रखोगे ऑब्जेक्ट को, तब तो वो रिफ्लेक्शन करके इमेज बना पाएगा ना। नॉन रिफ्लेक्टिंग सरफेस के सामने रखोगे ऑब्जेक्ट को तो ये ज़िंदगी में बेटा कभी भी उसकी इमेज बना पाएगा क्या? नहीं बना पाएगा। तो ये तरीका तो नहीं हो सकता एक्स वाई प्लेन पर अपने कॉन्वेक्स मिरर को रखने का। तो तरीका क्या होता है? घुमाना पड़ेगा और क्या तरीका होता है ये तरीका होता है, रुको, ये अपने एक्स वाई प्लेन पर कॉन्वेक्स मिरर को रखने का, कि प्रिंसिपल एक्सिस कहाँ आ जाए, एक्स एक्सिस पर, और पोल कहाँ आ जाए, कॉन्साइड कर जाए ओरिजिन के साथ। और ऑब्जेक्ट को कहाँ रखा जाएगा? ऑब्जेक्ट को रखा जाएगा नेगेटिव एक्स एक्सिस पर। तो अब जब ऑब्जेक्ट आ जाएगा नेगेटिव एक्स एक्सिस पर, तो फिर उससे निकलेंगी light रेज जो मिरर के रिफ्लेक्टिंग सरफेस के ऊपर जाकर के पड़ेंगी, रिफ्लेक्शन होगा और आफ्टर रिफ्लेक्शन इमेज का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो जब तक कि बेटा ऑब्जेक्ट मिरर के रिफ्लेक्टिंग सरफेस के सामने नहीं आएगा तब तक इमेज नहीं बन पाएगी। ठीक है, तो केवल इकलौता ऑप्शन यही बचा है कॉन्वेक्स मिरर को एक्स वाई प्लेन पर रखने का। कुछ बच्चों के दिमाग में ऐसा भी ख्याल आता है कि मैम देखो ये आ, क्या बोलते हैं, आ, ये एक्स वाई प्लेन है और मिरर का जो पोल है वो ओरिजिन के साथ में कॉन्साइड करना चाहिए, तो फिर तो अपन मिरर को ऐसे भी रख सकते हैं, है ना, ऐसे भी रख सकते हैं, ऐसे भी रख सकते हैं, नहीं रख सकते ना। नियम ने क्या बोला कि प्रिंसिपल एक्सिस जो है वो एक्स एक्सिस पर आनी चाहिए। तो अगर तुम अगर तुम रुको, अगर तुम अपने मिरर को, Spherical Mirror को एक्स वाई प्लेन पर ऐसे रखते हो कि उसका जो पोल है वो ओरिजिन के साथ कोइंसाइड कर जाए, तो बेटा इस केस में तो फिर प्रिंसिपल एक्सिस ये हो जाएगी। प्रिंसिपल एक्सिस क्या है? इमेजिनरी लाइन जो मिरर के पोल, फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर को क्रॉस करती हुई निकलती है। तो अगर तुमने ऐसा रख दिया अपने मिरर को तो फिर ये हो जाएगी क्या उसकी प्रिंसिपल एक्सिस, और प्रिंसिपल एक्सिस कहाँ आ रही है? इस केस में प्रिंसिपल एक्सिस आ रही है वाई एक्सिस के ऊपर, वाई नहीं बेटा एक्स एक्सिस चाहिए, एक्स एक्सिस। तो ये तरीका और ये तरीका नहीं हो सकता Spherical Mirror को रखने का एक्स वाई प्लेन पर। कॉन्केव मिरर को सिर्फ इस तरीके से रखा जाएगा और कॉन्वेक्स मिरर को सिर्फ इस तरीके से रखा जाएगा, समझे? चलो अब अपन देख लेते हैं, आ जाओ Sign Conventions. अब क्योंकि नियम खुद ही बोल रहा है कि ऑब्जेक्ट हमेशा कहाँ आता है, नेगेटिव एक्स एक्सिस पर ही आता है, तो उसका जो डिस्टेंस होगा मिरर से, मिरर के पोल से, वो अपन हमेशा कहाँ से मेजर करेंगे? नेगेटिव एक्स एक्सिस से ही करेंगे। इसका मतलब क्या कि कॉन्वेक्स मिरर के लिए भी, कॉन्वेक्स मिरर के लिए भी बच्चों ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमेशा नेगेटिव होगा, क्योंकि वो हमेशा कहाँ आएगा? नेगेटिव एक्स एक्सिस पर, तो उसका डिस्टेंस हमेशा वहीं से नापा जाएगा। तो object distance is always negative. Plus object हमेशा मिरर के सामने अपराइट पोजीशन में ही रखा जाएगा, उल्टा तो कभी नहीं रखते हैं, है ना। तो प्रिंसिपल एक्सिस के हमेशा ऊपर ही आएगा। तो इसकी जो हाइट होगी वो अपन कहाँ से नापेंगे? इसकी जो हाइट होगी ना ऑब्जेक्ट की, वो अपन हमेशा पॉजिटिव वाई एक्सिस से नापेंगे। इसका मतलब क्या कि ऑब्जेक्ट की हाइट यहाँ पर क्या हो जाएगी? पॉजिटिव हो जाएगी। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस ऑलवेज नेगेटिव, क्योंकि वो हमेशा कहाँ से आए, कहाँ आएगा? नेगेटिव एक्स एक्सिस पर आएगा। और ऑब्जेक्ट की हाइट हमेशा पॉजिटिव, क्यों? क्योंकि कभी भी आप मिरर के सामने ऑब्जेक्ट को उल्टा नहीं रखोगे, अपराइट ही रखोगे, प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर ही रखोगे, तो उसकी हाइट हमेशा पॉजिटिव एक्सिस से ही नापी जाएगी। तो ऑब्जेक्ट की हाइट इज ऑलवेज पॉजिटिव, ठीक है। फिर हम बात करते हैं किसकी? कॉन्वेक्स मिरर की। अच्छा बेटा कॉन्वेक्स मिरर है ये अपना, है ना। कॉन्केव के लिए अपन ने कहा था, कॉन्केव के लिए अपन ने कहा था कि इसका फोकस कहाँ लाया करता है? In front of the mirror. In front of the mirror का मतलब क्या है? नेगेटिव एक्स एक्सिस पर। तो फिर यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस था फोकल लेंथ, वो अपन ने कहाँ से ना, नापी थी? नेगेटिव एक्स एक्सिस पर से। इसीलिए कॉन्केव मिरर की फोकल लेंथ क्या हो जाती है? हमेशा नेगेटिव में लिखी जाती है, है ना, ये अपन ने पढ़ा था। लेकिन कॉन्वेक्स मिरर के केस में क्या होगा? कॉन्वेक्स मिरर के केस में अपन को पता है कि इसका फोकस और इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर कहाँ लाया करता है? मिरर के पीछे। मिरर के पीछे का मतलब क्या है? जो सिल्वर्ड सरफेस होता है ना मिरर का, जो नॉन रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है मिरर का, ये वाला, इसके तरफ लाया करता है फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर। जैसे कि ये हो गया इसका फोकस और ये हो गया सेंटर ऑफ कर्वेचर।
तो आप खुद देखो ना कि फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर कहाँ आ रहा है कॉन्वेक्स मिरर के, मिरर के पीछे। मिरर के पीछे मतलब कहाँ, पॉजिटिव एक्स एक्सिस पर। तो अब अगर मैं आपसे पूछूं कि बेटा in case of convex mirror बताओ फोकल लेंथ का साइन क्या रखोगे या कहाँ से नापोगे, तो आप बोलोगे कि मैम देखो फोकस यहाँ है पॉजिटिव एक्स एक्सिस पर, तो फोकस और पोल के बीच का जो डिस्टेंस होगा, फोकस और पोल के बीच का जो डिस्टेंस होगा मतलब कि फोकल लेंथ, वो हमेशा हम कहाँ से नापेंगे, पॉजिटिव एक्स एक्सिस से। इसका मतलब क्या कि in case of convex mirror focal length हमेशा पॉजिटिव में ही लेनी होगी आपको, हमेशा पॉजिटिव में ही लेनी होगी। कई बार ऐसे भी सवाल आते हैं, अपन करेंगे आगे सॉल्व अगले सेशन में, कि आपको जो है ना सारी चीज़ें दी होती हैं कि, अ, मेरा ऑब्जेक्ट कहाँ रखा हुआ है, अ, इमेज कहाँ जो है ना आप बोल सकते हो कि, अ, बन रही है, फोकल लेंथ निकालो और फोकल लेंथ निकाल करके ये बताओ कि मिरर कौन सा लिया हुआ है। मतलब आपको ये नहीं बोलते कि स्फेरिकल मिरर है कौन सा है, कॉनकेव है कॉन्वेक्स है, ये नहीं बता आपको बताते, आपसे पूछा जाता है कि तुम बताओ कि कौन सा है। तो तुम क्या करोगे, Mirror Formula लगा करके यू और वी की values along with their respective sign आप रखोगे, फोकल लेंथ निकालोगे। यदि फोकल लेंथ पॉजिटिव में आई तो समझ जाना कि जो सवाल में स्फेरिकल मिरर लिया हुआ है वो कौन सा है, कॉनकेव है, क्योंकि कॉनकेव की ही फोकल लेंथ पॉजिटिव होती, सॉरी अगर तो, अरे मैंने उल्टा बोल दिया, अगर तो सवाल जो आपने सॉल्व करा है फॉर्मूला, Mirror Formula लगा करके फोकल लेंथ जो आपने निकाली है, अगर तो फोकल लेंथ कैसी आई है, नेगेटिव आई है, तो आप समझ जाना कि वो क्या है, जो सवाल में लिया हुआ है स्फेरिकल मिरर वो एक कॉनकेव मिरर है, क्योंकि कॉनकेव मिरर की ही जो फोकल लेंथ होती है वो हमेशा नेगेटिव में आती है। और यदि सवाल में जो आपने सॉल्व करा है उसमें यदि आंसर आपका फोकल लेंथ में पॉजिटिव में आया है तो समझ जाना कि वहां पर बात हो रही है कॉन्वेक्स मिरर की, क्योंकि कॉन्वेक्स मिरर की ही फोकल लेंथ क्या होती है बेटा, हमेशा पॉजिटिव में होती है। ठीक है, अगर मैंने कहीं उल्टा बोल दिया तो बेटा तुम लोग समझ जाना कि वो मुंह से गलती से निकल गया होगा। आई बात समझ में? मेरे कहने का मतलब तुम्हें समझ में आया कि जो कॉनकेव मिरर है क्योंकि उसका फोकस हमेशा नेगेटिव एक्स एक्सिस पर लाई करता है तो उसकी फोकल लेंथ हमेशा नेगेटिव में आएगी, और कॉन्वेक्स मिरर का जो फोकस है वो पॉजिटिव एक्स एक्सिस पर लाई करता है, इसलिए उसकी फोकल लेंथ हमेशा पॉजिटिव में आएगी। आई बात समझ? यू ऑब्जेक्ट की हाइट और एफ, इसके बारे में अपन ने बात कर ली। अब अपन बात करते हैं इमेज डिस्टेंस की और इमेज की हाइट की। तो बेटा बधाई हो, यहाँ पर आपकी चीज फिक्स हो गई है। क्यों फिक्स हो गई है? क्योंकि ये कॉन्वेक्स मिरर है और कॉन्वेक्स मिरर हमेशा वर्चुअल और इरेक्ट इमेज बनाता है। मतलब इमेज कहाँ बनेगी? हमेशा मिरर के पीछे, मिरर के पीछे, मतलब कि पॉजिटिव एक्स एक्सिस पर।
तो इमेज की जो पोजीशन होगी ना मिरर के पोल से, वो आप कहाँ से नापोगे? पॉजिटिव एक्स एक्सिस से। तो जो इमेज डिस्टेंस होगा बेटा, it is always positive in case of convex mirror. सवाल आ गया कि फोकल लेंथ दी हुई है, नहीं चलो ठीक है, ऐसे समझ लो, ठीक है। अब इनका अभी अब करेंगे अपन क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तब आपको आगे पता चलेगा सब कुछ। अगर मैं अभी बता दूंगी तो फिर सवालों को जब अपन सॉल्व करेंगे ना तो फिर उसमें इतनी मज़े नहीं आएगी, ठीक है। तो इतना समझ में आया कि कॉन्वेक्स मिरर है हमेशा वर्चुअल और इरेक्ट इमेज ही बनाएगा। इमेज हमेशा कहाँ बनेगी? मिरर के पीछे। मिरर के पीछे मतलब क्या बेटा? On the positive X axis. तो उसका डिस्टेंस आप हमेशा मिरर से कहाँ से नापोगे? पॉजिटिव एक्स एक्सिस से। तो image distance is always positive, ठीक है। देन इमेज की हाइट, तो बेटा हम खुद ही बोल रहे हैं कि इमेज कैसी है, वर्चुअल है, इरेक्ट है हमेशा। ये तो हमेशा वर्चुअल और इरेक्ट इमेज ही बनाएगा, मतलब इमेज हमेशा कहाँ बनेगी? प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर। तो जिसकी हाइट को आप हमेशा कहाँ से नापोगे? इमेज की हाइट को आप हमेशा नापोगे पॉजिटिव वाई एक्सिस से। तो इमेज की हाइट भी क्या हो जाएगी हमेशा के लिए? पॉजिटिव। तो यहाँ पर तो कोई मतलब ज़्यादा आपको दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि ये कॉन्वेक्स मिरर है। ऑब्जेक्ट की हाइट हमेशा, सॉरी ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमेशा नेगेटिव, ऑब्जेक्ट की हाइट हमेशा पॉजिटिव, फोकल लेंथ क्योंकि कॉन्वेक्स मिरर है, फोकस कहाँ लाई करता है इसका? मिरर के पीछे, on the positive X axis. तो फोकल लेंथ इसकी हमेशा क्या होगी? पॉजिटिव। इमेज हमेशा वर्चुअल और इरेक्ट बनाएगा, जिसके कारण इमेज डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव होगा और इमेज की हाइट हमेशा पॉजिटिव होगी, ठीक है। In case of concave mirror object distance negative होगा, ऑब्जेक्ट की हाइट हमेशा पॉजिटिव होगी क्योंकि इसका फोकस लाई करता है in front of the mirror on the negative X axis, तो इसका जो फोकल लेंथ होगा वो हमेशा नेगेटिव होगा। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस पॉजिटिव और नेगेटिव हो सकता है, इमेज की हाइट भी पॉजिटिव और नेगेटिव हो सकती है डिपेंडिंग अपॉन इमेज का नेचर क्या है। यदि रियल इन्वर्टेड इमेज होगी तो इमेज की हाइट भी नेगेटिव होगी, इमेज का डिस्टेंस भी नेगेटिव होगा। यदि वर्चुअल इरेक्ट इमेज होगी तो इमेज की हाइट, इमेज का डिस्टेंस सब कुछ क्या होगा, पॉजिटिव में जाएगा, ठीक है। ये हो गया आपका Mirror Formula और ये हो गया आपके Sign Conventions. अब फटाफट से एक अपन काम करते हैं, स्लाइड्स को रीड कर लेते हैं ताकि तुम्हें तसल्ली रहे कि हाँ मैम ने स्लाइड से भी पढ़ा दिया है। In the ray diagrams of concave and convex spherical mirrors, we use new Cartesian sign conventions for measuring various distances. According to the new Cartesian sign convention, the principal axis of the mirror is taken along the x-axis. Principal axis हमेशा कहाँ लाई करनी चाहिए? X-axis पर of the rectangular coordinate system, and the pole of the mirror uh, is taken at the origin. कि पोल कहाँ coincide करना चाहिए, किसके साथ? Origin के साथ। The object is taken on the left side of the mirror, हमेशा मिरर के लेफ्ट साइड पर ही।
हमेशा मिरर के लेफ्ट साइड पर ही आप क्या करोगे बेटा, ऑब्जेक्ट को रखोगे। That is light is incident on the mirror from the left hand side. कि light कहाँ से आएगी मिरर के ऊपर, लेफ्ट हैंड साइड से आएगी, है ना। दिमाग लगाओ ना कि अगर आप ऑब्जेक्ट को यहाँ रखोगे, ये मिरर है इसके लेफ्ट हैंड साइड में यदि आप ऑब्जेक्ट को रखोगे तभी तो इससे निकलने वाली light रेस मिरर के ऊपर आकर के गिरेंगी, है ना, लेफ्ट हैंड साइड से। अगर आप ऑब्जेक्ट को बेटा ऐसे रख दोगे, सॉरी, यदि आप मिरर को ऐसे रख दोगे, है ना, यदि आप अपने कॉन्केव मिरर को ऐसे रख दोगे तो अब ऑब्जेक्ट आपने यहाँ रखा, इससे निकलने वाली light रेज आ तो रही हैं, लेकिन बेटा किसके ऊपर आके गिर रही हैं, नॉन रिफ्लेक्टिंग सरफेस के ऊपर। तो ये कोई तरीका होता है क्या? कोई तरीका नहीं होता, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्या था, All the distances parallel to the principal axis of the spherical mirror are measured from the pole of the mirror. The distances measured in the direction of incident light ray are taken as positive. Incident light rays जिस डायरेक्शन से आती है बेटा, है ना, उस डायरेक्शन को अपन पॉजिटिव से मेजर करते हैं। The distances measured in the direction opposite to the direction of the light, uh, incident light rays are taken as negative. The heights measured upwards, that is above the x-axis are perpendicular to the principal axis of the mirror, can be taken as positive. मतलब वही है ना कि प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर, सॉरी प्रिंसिपल एक्सिस से जब आप ऊपर की बात करोगे तो वो हाइट को हमेशा कहाँ से नापोगे, पॉजिटिव वाई एक्सिस से। यदि प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे गए, है ना, तो हाइट कहाँ से नापोगे, नेगेटिव वाई एक्सिस से। ये वही सारी बातें यहाँ पर बोली गई है ना। The height measured downwards and perpendicular to the principal axis of the mirror are taken as negative. ये देखो, ये अपना कॉन्केव मिरर हो गया, प्रिंसिपल एक्सिस आ गया एक्स एक्सिस पर, पोल आ गया ओरिजिन पर। ऑब्जेक्ट हमेशा कहाँ रखा जाएगा, ऑब्जेक्ट हमेशा रखा जाएगा मिरर के लेफ्ट हैंड साइड में, ताकि जो इंसिडेंट light रेज है वो कहाँ से आए, लेफ्ट हैंड साइड से आए, ठीक है। अबव प्रिंसिपल एक्सिस की हाइट पॉजिटिव, नीचे आ जाएगी हाइट तो नेगेटिव, ठीक है। इंसिडेंट light रेज की जो डायरेक्शन होगा बेटा, light देखो इंसिडेंट light रेज आ कहाँ से रही है, यहाँ से आ रही है, है ना। तो इस डायरेक्शन के डिस्टेंसेस को आप पॉजिटिव में लोगे और इसके ऑपोजिट डायरेक्शन के डिस्टेंसेस को आप नेगेटिव में लोगे, ठीक है। ये हो गया आपका Mirror Formula. रिलेशन बताता है between U V and F, ठीक है, और कुछ इस तरीके से। तो आज के इस सेशन के लिए बस इतना ही। अब अपन मिलेंगे अपने अगले सेशन में। अगले सेशन में क्या करेंगे, जो आज पढ़ा है ना उसका अपन अप, उसका एप्लीकेशन अपन करके देखेंगे, मतलब कि Mirror Formula के ऊपर अपन कुछ न्यूमेरिकल सॉल्व करके देखेंगे अपने अगले सेशन में। तब तक के लिए आप क्या कर सकते हैं, हमारा जो चैनल है, अगर ये video अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में, अपने ग्रुप्स में जो है ना शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। उसके अलावा definitesuccess का बेटा अब नीट चैनल भी आ चुका है, जहाँ पर आपको एक्सपर्ट फैकल्टीज़ की गाइडेंस मिलेगी आपके नीट एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए। यदि आप चाहते हो, आपका सपना है डॉक्टर बनने का, तो आप डेफिनेटली जो है हमारे नीट चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर आपको मिलेंगी बेस्ट फैकल्टीज़ जो अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से आपको नीट प्रिपरेशंस में हेल्प करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं बेटा अपने अगले सेशन में, तब तक के लिए keep learning with definitesuccesspathshala. Bye bye, have a great day.